वाह क्या मज़ा है भाई साहब, जो मज़ा देसी खाने में है वो मज़ा किसी चीज़ में है ही नहीं। क्या गजब का मज़ा आ गया।
इसको ऐसे करके तो दोस्तों जैसे कि आप देख रहे हैं भैया बैंगन पक चुका है और कुछ ज़्यादा ही पक गया है, तो इसको करेंगे थोड़ी सी सफाई।
हेलो दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद, जय श्री राम, हर हर महादेव। कैसे हो आप सब दोस्तों? मेरा नाम है आशीष और मैं स्वागत करता हूं आप लोगों का अपने इस यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है bharat darshan with ashish। दोस्तों भारत दर्शन की इस कड़ी में आज हम आपको कुछ कोई स्थान दिखाने वाले नहीं है, क्योंकि आज हम आपको दिखाने वाले हैं कुछ स्पेशल। और आज हम आपको दिखाने वाले हैं baigan ka bharta banane का देसी तरीका, जो कि जैकी श्रॉफ सर के द्वारा जो तरीका है उसी तरीके से आज हम ये बनाएंगे baigan ka bharta. आप लोगों ने अगर नहीं देखा तो मैं बता देता हूँ कि इस समय सोशल मीडिया में एक वीडियो काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रहा है जिस पर कि जैकी श्रॉफ सर जी ने एक baigan ka bharta banane का देसी तरीका बताया है। तो उसी तरीके से हम बनाएंगे आज ये baigan ka bharta.
baigan ka bharta banane के लिए सबसे पहले हमको क्या करना है, सबसे पहले बैंगन को अच्छे साफ पानी से अच्छे तरीके से उसको धुल लेना है। तो देख सकते हैं हम लोग ये बैंगन जो है वो अच्छे तरीके से धुल गए। दोस्तों अब जो है बैंगन को अच्छी तरीके से धुलने के बाद अब इसको ना ऐसे काटेंगे, इसको ऐसे करके, ये देख सकते हैं कट गया, और एक इस तरफ से काटेंगे, ये देख सकते हैं आप लोग। कटने के बाद दोस्तों इसमें डालेंगे दो मिर्चें, ये देख सकते हैं मिर्चें भी धुली हुई हैं। तो एक मिर्च को डालेंगे यहाँ से ऐसे, और जो दूसरी मिर्च है उसको भी यहाँ से ऐसे। इनका जो ये है डंडा इसको देते हैं, इसको तोड़ देते हैं ऐसे, मिर्च चली गई अंदर। और इसके बाद में इस तरफ जो दूसरा हिस्सा इस पर डालेंगे लहसुन, तो लहसुन डालेंगे पूरा अंदर तक चला जाए। ये लो, पहले डल गया लहसुन।
दोस्तों इतना काम होने के बाद में जो अपना जो बैंगन है बैंगन हो चुका है रेडी पकने के लिए। तो और बैंगन पकाने के लिए क्या करना है कि जो अपना गाय का, देसी गाय का जो गोबर होता है ना, उससे जो उपले बनते हैं, तो जो उपले सूखे हुए उपले होते हैं उनको जलाएंगे और उनके बीच में रखेंगे अब इस बैंगन को। तो क्या है कि जो ये देसी तरीका है baigan ka bharta banane का, तो उसमें जो स्वाद है वो और बढ़ जाता है। तो चलिए आग का इस इंतजाम करते हैं। चलिए
तो दोस्तों देख सकते हैं अपना बैंगन पकने में लगा है, बाहर से आग जल रही है, अंदर बैंगन पक रहा है। तो दोस्तों जैसे कि आप देख रहे हैं भैया बैंगन पक चुका है और कुछ ज़्यादा ही पक गया है। तो इसको करेंगे थोड़ी सी सफाई। और ये इसके अंदर दो रखे हैं टमाटर, तो टमाटर भी भूंजे थे इसी के साथ में। दोस्तों अब ये निकालने के बाद में इसको हम जो मिला चुके हैं टमाटर और बैंगन और मिर्च और जो लहसुन भूंजे थे वो सब मिक्स कर लिया है। उसके बाद इसमें डालना है तेल, सरसों का देसी प्योर शुद्ध सरसों का तेल होना चाहिए। तो देखिए मैंने तेल भी डाल दिया और इसको भी मिलाते हैं। खुशबू तो काफ़ी अच्छी आ रही है, अब आप लोगों को तो आएगी नहीं क्योंकि आप लोग तो सिर्फ देख सकते हैं। और इसका जो मज़ा है दोस्तों केवल मैं ही लेने वाला हूँ फिलहाल, आप लोगों को भी चाहिए तो आप लोगों को भी इतनी मेहनत करनी पड़ेगी।
चलिए दोस्तों अपना जो मटेरियल है वो देख सकते हैं आप लोग, ये तैयार हो चुका है। अब इसमें जो नंबर आता है वो आता है प्याज डालने का। तो प्याज के लिए मैं बता देता हूँ कि जैकी श्रॉफ जी ने बताया था जो प्याज है ना, प्याज को मुँह ये जो मुँह घुसा है इसे ठप धप से मार करके तब प्याज डालो। लेकिन क्या है कि हम लोग, मैंने जो है प्याज वो पहले से काट रखा है, ये देख सकते हैं हम लोग प्याज पहले से कटा हुआ रखा है, तो हम तो यही डालेंगे। लेकिन दोस्तों जो देसी मज़ा है, देसी मज़ा दोस्तों उसी प्याज में है जो धप से करके तब डालते हैं ना। लेकिन फिलहाल हमने तो प्याज काट के रखा है तो इसलिए प्याज कटा वाला ही डालेंगे। आप लोग प्याज कटा हुआ भी डाल सकते हैं और ये वाला भी डाल सकते हैं।
चलिए इसमें अब हम डालते हैं प्याज। दोस्तों इसको बनाते बनाते काफ़ी ज़ोरों की भूख लग आई है। अब तो बस ये है कि कितनी जल्दी बने और उसके बाद खाना शुरू करें, है ना। शायद है कि आप लोगों की भूख लग आई होगी तो जल्दी कीजिए कीजिए जल्दी से मार्केट जाइए, बड़ा वाला एक बैंगन लेकर के आइए। विधि मैंने बता ही दी है, अगर मेरी विधि समझ में नहीं आती है तो उसके लिए सॉरी। हाँ, आप लोग यूट्यूब पे ना जैकी श्रॉफ जी का जो बैंगन बनाने का स्टाइल वो देख सकते हैं।
तो दोस्तों जो मिक्सचर था वो मिक्सचर भी तैयार हो गया है, तेल भी डल गया है, प्याज भी डल गया है। अब जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी दोस्तों वो है नमक। अब हम डालेंगे नमक। नमक हम डालेंगे अपने स्वादानुसार, आप चाहें तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं अगर ज़्यादा खाते हैं। फिलहाल मैं तो मीडियम नमक खाता हूँ तो मैं अपने हिसाब से नमक डालूंगा, ठीक है।
ये रहा दोस्तों नमक।
तो दोस्तों अपना जो baigan ka bharta है वो हो चुका है रेडी और थाली भी परस करके आ चुकी है। अब हम खाएंगे baigan ka bharta. देख सकते हैं आप लोग दोस्तों क्या ज़बरदस्त।
वाह क्या मज़ा है भाई साहब, जो मज़ा देसी खाने में है वो मज़ा किसी चीज़ में है ही नहीं। क्या गजब का मज़ा आ गया। दोस्तों अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं कि वीडियो का कौन सा पार्ट आपको अच्छा लगा। और अगर चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके हमारा सपोर्ट करें, जिससे कि हम आप लोगों के लिए ऐसे ही मनोरंजक वीडियो लेकर के आते रहें। धन्यवाद।